Hello everyone, welcome to IQTab. So आज हम Indian polity Laxmikant का third chapter salient features of the constitution का पार्ट थर्ड करने जा रहे हैं। एंड ये लास्ट पार्ट है इस चैप्टर का, और इस चैप्टर में जो भी बाकी बचा हुआ है सब कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट में आपको एमसीक्यूज़ मिलेंगे, आपको उसे सॉल्व करना है और कोई मेंस का क्वेश्चन होगा प्रैक्टिस के लिए। सो लेट्स स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। नेक्स्ट फीचर है हमारा यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, ठीक है। तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी में बेसिकली क्या है कि हर एक पर्सन को, चाहे वुमेन हो या मैन हो, उन्हें बेसिकली इलेक्शन को वोट करने के लिए बेसिकली उन्हें राइट है, चाहे वो लोकसभा का हो या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का, ठीक है। तो बेसिकली होता है क्या, एक पर्टिकुलर एज डिसाइड कर दी जाती है। तो जैसे कि हम जानते हैं जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो वो एज बेसिकली ट्वेंटी वन ईयर्स की रखी हुई थी कि ट्वेंटी वन ईयर्स से जो ऊपर ये जितने भी लोग आते हैं, चाहे वो मैन हो या वुमेन हो, उन सभी को वोट देने का अधिकार दिया जाता है। But sixty first constitution amendment act जो कि नाइनटीन एटी एट में आया था, उसने इस एज को रिड्यूस करके एटीन ईयर्स कर दी। तो आज हम देखते हैं कि अठारह साल जैसे ही कंप्लीट हो जाते हैं तो हर उस पर्सन को बेसिकली वोटिंग करने का राइट मिल जाता है, ठीक है। तो इसको बेसिकली ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का क्या है, फीचर है। नेक्स्ट फीचर देखते हैं सिंगल सिटीजनशिप। तो जैसे कि हमने बहुत बार इसको डिस्कस कर लिया है कि यूएसए में आपको डबल सिटीजनशिप मिलेगी, सेंटर की अलग, स्टेट की अलग, पर इंडिया में, पूरे इंडिया में आपको सिंगल सिटीजनशिप देखने को मिलती है। नेक्स्ट फीचर है इंडिपेंडेंट बॉडीज़, ठीक है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कुछ ऐसी बॉडीज़ है जिसे इंडिपेंडेंस दे रखी है। तो पहला इलेक्शन कमीशन है। इलेक्शन कमीशन बेसिकली का काम क्या है, fair and free and fair basically election conduct करवाना है। किस किस का करवाता है, पार्लियामेंट हो गया, स्टेट लेजिस्लेचर हो गया, प्रेसिडेंट एंड वाइस प्रेसिडेंट का, ठीक है। तो सेकंड हम देखते हैं controller and auditor general of India. तो जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा जो कैग है वो सिर्फ ऑडिट का काम करता है, कंट्रोलर का नहीं, ठीक है। ऑडिट इन द सेंस मतलब स्टेट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, इनके जो खर्चे होते हैं, ठीक है, अकाउंट्स जो होते हैं कि इन्होंने कहाँ पे कितना पैसा लिया, कहाँ से और कितना पैसा यू नो उनके पास आया, रेवेन्यू कितना जनरेट हुआ, उससे जो भी अकाउंट्स से मेंटेन करते हैं उनको ऑडिट करता है ये, ठीक है। और उससे रिलेटेड रिपोर्ट जो है फिर उनके रिस्पेक्टिव पार्लियामेंट हो या स्टेट लेजिस्लेचर में देता है, ठीक है। तो ये ऑडिटर ही क्यों है, कंट्रोलर क्यों नहीं? बिकॉज कंट्रोलर के लिए इनको क्या होता है, कंट्रोल करना पड़ता है। इन द सेंस अगर ये कंट्रोलर भी होता तो क्या होता कि अगर मान लो स्टेट गवर्नमेंट को किसी पर्टिकुलर स्कीम में या फिर किसी पर्टिकुलर चीज़ में पैसा खर्च करना होता तो कंट्रोलर बेसिकली उन्हें बताता कि आपको इससे ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना है या फिर इतना ही आप कर सकते हो, ठीक है। बट जैसा कि हम जानते हैं इंडिया में ये इस तरह की चीज़ें हमें देखने को नहीं मिलती। सिर्फ यहाँ पर पैसा तो पहले खर्च कर देती है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, बट खर्च करने के बाद ये इस काम से ऑडिट करता है, ठीक है। और इसलिए इसको बेसिकली गार्जियन माना जाता है पब्लिक पर्स का, बिकॉज जो पैसा खर्च करती है सरकार वो पब्लिक का पब्लिक का ही होता है, टैक्स में जो पैसा आया होता है, इसलिए पब्लिक का पैसा कहीं ऐसे वैसे जगह खर्च ना हो, उसका ध्यान रखने के लिए बेसिकली इसको लाया गया है। नेक्स्ट है UPSC, जो कि है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। इसका काम बेसिकली होता है एग्जामिनेशन कंडक्ट करना, रिक्रूटमेंट करना ऑल इंडियन सर्विसेज की। ऑल इंडियन सर्विसेज में आपका आईएएस आता है, आईपीएस आता है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस आती है, ठीक है। तो सिर्फ ऐसा नहीं है सिर्फ ऑल इंडिया सर्विसेज का एग्जाम ही कंडक्ट करवाता है, इसके अलावा जो भी सेंट्रल सर्विसेज के एग्जाम्स हो गए, ठीक है, या फिर प्रेसिडेंट के एडवाइस में, ठीक है। अगर मान लो प्रेसिडेंट ने कहा है UPSC के UPSC को कि आपको इस पर्टिकुलर एग्जाम को भी कंडक्ट करवाना है तो वो भी करवा सकता है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट के ऊपर होता है कि वो और कौन कौन से एग्जाम्स जो है वो कंडक्ट करवा सकते हैं UPSC के द्वारा। बट UPSC का दो तो फिक्स है कि ऑल इंडिया सर्विसेज के एग्जाम और जो सेंट्रल लेवल के जो हायर एग्जाम्स होते हैं उनको ही करवाते ही करवाता है।
नेक्स्ट है, जिस तरह से सेंटर में UPSC काम करता है उस तरह स्टेट में state public service service commission काम करता है। यानी जो भी रिक्रूटमेंट होता है, एग्जाम होता है स्टेट की सर्विसेज का, उसको ही कंडक्ट करता है। साथ ही साथ गवर्नर ने जो एडवाइस दी, एडवाइस करता है गवर्नर कि आपको इस पर्टिकुलर सर्विस को भी कंडक्ट करवाना है, इसका एग्जाम भी करना है, तो वो भी वो कंडक्ट करवाता है, ठीक है। और या फिर जो डिसिप्लिनरी मैटर्स में अगर कोई भी एडवाइस देने की बात होती है तो वो भी गवर्नर को करता है। सिमिलरली UPSC केस में भी अगर प्रेसिडेंट कोई भी मैटर में एडवाइस चाहता है UPSC से तो वो भी एडवाइस ये देते हैं। अब मेन क्वेश्चन आता है कि इंडिपेंडेंट इनको बेसिकली क्यों रखा है। इंडिपेंडेंट इसलिए रखा है बिकॉज जो भी गवर्नमेंट है, उसके जो भी लेजिस्लेचर है या फिर एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है, उनका जो बेसिकली कंट्रोल होता है इन पर काफ़ी लिमिटेड होता है। मतलब ना के बराबर नहीं कह सकते बट काफ़ी लिमिटेड होता है और ये अपने हिसाब से जो है काम करते हैं, इसको इसलिए उन्हें इतनी इंडिपेंडेंस दी गई है, ठीक है। सो दैट कोई भी गवर्नमेंट जो है अपनी मोनोपोली या फिर कह सकते हैं अपना दबाव इन पे ना डाले, ठीक है। अगर ऐसा करते हैं तो इनके जो फंक्शंस हैं उसमें बेसिकली प्रॉब्लम आ सकती है, बिकॉज जो ये काम कर रहे हैं वो अपने आप में यू नो गवर्नमेंट का सबसे यू नो इम्पॉर्टेंट माना जाता है। You know चाहे वो इलेक्शन हो, ठीक है, चाहे वो गवर्नमेंट की कोई ऑडिट को कंट्रोल, ऑडिट को बेसिकली मेंटेन करना हो, या फिर आईएएस जैसी इतनी हाईएस्ट एग्जाम को कंडक्ट करवाना हो जहाँ पे यू नो किसी भी तरीके की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं चलती, सिर्फ जो मेरिट बेस होता है उसी को सिलेक्शन किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे किसी का भी यू नो इंटरफेरेंस होना बिल्कुल सही नहीं है, इसलिए इन बॉडीज़ को इंडिपेंडेंस दी गई है ताकि अपने अपने फील्ड में ही अच्छे से काम कर सकें। नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट फीचर है इमरजेंसी प्रोविजंस। इमरजेंसी जैसा कि हम जानते हैं तीन तरह की होती हैं, national emergency, presidential rule and financial emergency, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं नेशनल इमरजेंसी की। National emergency basically article 322 के तहत लगाया जाता है। किस ग्राउंड्स में लगाया जाता है? तो वॉर, चाहे वो एक्सटर्नल एग्रेशन हो, ठीक है, या फिर आर्म्ड रिबेलियन हो, ठीक है। अब आपको याद रखना है कि जो आर्म्ड रिबेलियन है हमारे constitution पे स्टार्टिंग में आर्म्ड रिबेलियन नहीं था, उसका नाम इंटरनल डिस्टर्बेंस रखा गया था। बट uh, क्योंकि uh, जैसे कि हम जानते हैं 1975 में जब इंटरनल मतलब इंटरनल इमरजेंसी लग, लगा दी गई थी, किस बेसिस पे? क्योंकि इंटरनल डिस्टर्बेंस क्रिएट की कर गई, मतलब हो गई थी, इसलिए ये ऐसा फिर से ना हो, इसलिए इस चीज़ को बेसिकली रिप्लेस करके इसका नाम आर्म्ड रिबेलियन रख दिया गया है इंटरनल डिस्टर्बेंस के बजाय, ठीक है। बाकी फर्दर इसका क्या क्या प्रोविजंस है, क्या क्या बेसिकली फंडामेंटल राइट्स रहते हैं, क्या नहीं रहते, उसको हम जो इमरजेंसी वाला चैप्टर है उसमें हम डिटेल में करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है प्रेसिडेंशियल रूल, ठीक है। प्रेसिडेंशियल रूल में बेसिकली दो तरह के आर्टिकल्स आते हैं। पहला जो आता है बेसिकली आर्टिकल 356 आता है। आर्टिकल 356 के तहत अगर मान लो कोई भी स्टेट constitution के अकॉर्डिंग काम नहीं कर पाया, ठीक है, जैसा constitution में लिखा है वैसे काम नहीं कर पाया, तो वहाँ पे प्रेसिडेंशियल रूल लगाया जा सकता है। आर्टिकल 365 कहता है कि जो भी डायरेक्शन दी जाती है सेंटर के द्वारा, अगर उस डायरेक्शन को फॉलो नहीं किया गया, उससे कंप्लाई नहीं किया गया, तब भी बेसिकली प्रेसिडेंशियल रूल लगाया जा सकता है आर्टिकल 365 के तहत, ठीक है। नेक्स्ट है financial emergency. Financial emergency basically लगाई जाती है कब? जब फाइनेंशियल कुछ ऐसी कंडीशंस आ जाती हैं, ठीक है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी खतरे में हो या फिर जो क्रेडिट है इंडिया का वो खतरे में हो, ठीक है। तो किस आर्टिकल के थ्रू से लगाया जाता है? आर्टिकल 360 के तहत, ठीक है।
और जब भी इमरजेंसी लगती है तो सारी की सारी पावर जो होती है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आ जाती है, ठीक है, पूरा का पूरा कंट्रोल। और कह सकते हैं कि जो फेडरल स्ट्रक्चर है वो एक तरह से कन्वर्ट हो जाता है यूनिटरी में, ठीक है, क्योंकि जो फेडरल स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे स्टेट और सेंटर के बीच में पावर डिवाइड होती है वो यूनिटरी हो जाता है, यानी हर एक चीज़ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चली जाती है, ठीक है। तो बेसिकली ऐसा क्या होता है कि इमरजेंसी लगाने की सिचुएशन आती है, तो हमने जैसे डिस्कस कर लिया वॉर सिचुएशन हो गई, मतलब ऐसी कोई भी परिस्थिति जहाँ पे हमारी कंट्री की इंटीग्रिटी, सोवरेनिटी, ठीक है, इन सबको डिग्निटी, इन सबको अगर नुकसान पहुँच रहा है किसी भी तरीके से, बिकॉज अगर आप वॉर कर रहा है कोई कंट्री हमारी कंट्री के साथ, तो एक तरह से हमारी जो इंटीग्रिटी, हमारी जो एकता है उसको तोड़ने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, चाहे वो बेसिकली कोई टेरिटरी लेने के लिए वॉर कर रहा है या फिर पर्टिकुलर दंगे फैलाना चाहता है, तो सभी केसेस में हमारे देश में जो हमारी इंटीग्रिटी है, सोवरेनिटी है, उसके उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि जो जनता है उन पे उन पे कोई उनको कोई नुकसान ना हो, इसलिए इमरजेंसी लगाकर सारी चीज़ें सेंटर के कंट्रोल में आ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट फीचर है थ्री टायर गवर्नमेंट, ठीक है। तो जैसा कि हम जानते हैं first tier government centre government को कहा जाता है, सेकंड टायर जो होती है स्टेट गवर्नमेंट होती है, और थर्ड टायर बेसिकली क्या है लोकल गवर्नमेंट। तो लोकल गवर्नमेंट में दो चीज़ें होती है, रूरल लेवल में देखिए तो पंचायत है, अर्बन में देखिए म्यूनसिपालिटीज़ हैं, ठीक है। तो ओरिजिनली हमारे constitution में इन्हें नहीं रखा गया था। सेवेंटी थर्ड constitution अमेंडमेंट एक्ट था नाइनटीन नाइन्टी टू में, इसने बेसिकली पंचायत को ऐड किया और पार्ट नाइन में और शेड्यूल नंबर इलेवन में। सिमिलरली म्यूनसिपालिटीज़ को seventy fourth constitution amendment act nineteen ninety two में लाया गया और इसी जगह दी गई पार्ट नाइन ए में और शेड्यूल ट्वेल्व में, ठीक है। और तो इस एक्ट के दौरान बेसिकली बोला गया है कि बेसिकली विलेज लेवल हो या फिर इंटरमीडिएट लेवल हो या डिस्ट्रिक्ट लेवल हो, इन तीनों लेवल में पंचायत को बनाना ज़रूरी है, सो दैट वहाँ पे जो भी लोकल लोग हैं उनका डेवलपमेंट वगैरह या फिर कुछ भी काम करवाना है तो पंचायत के थ्रू अच्छे से हो सके, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी लोग चुन के आएंगे, ऐसा तो नहीं है स्टेट गवर्नमेंट किसी को भी उठा के यहाँ पे पंचायत में बिठा देगी, तो यहाँ पे भी बेसिकली इलेक्शन किया जाता है, ठीक है। लोकल लेवल पे भी इलेक्शंस होते हैं, जैसे हमने सुना है पंचायत के इलेक्शंस होते हैं, और इनका इलेक्शन बेसिकली कौन करवाता है, तो स्टेट के जो इलेक्शन कमीशन होते हैं वो करते हैं, ठीक है, जिसको कौन अपॉइंट करता है, स्टेट की गवर्नमेंट। बाकी डिटेल्स जो है पंचायत की और क्या क्या चीज़ें हैं, इसके फंक्शंस क्या हैं, कैसे काम करती है, वो हम पंचायत चैप्टर में डिस्कस करेंगे। सिमिलरली म्यूनसिपालिटीज़ जो कि सिटीज़ में होती हैं, सिटीज़ में भी बेसिकली कुछ एरिया होता है, जैसे ट्रांजिशनल एरिया है, ठीक है। तो ट्रांजिशन बेसिकली ऐसा एरिया जो कि गांव और शहर के बीच को जोड़ रहा होता है, ठीक है, यानी एक गांव है और दूसरा शहर है, उसके बीच में किस तरह से वहाँ पे आ, काम करना है, बिकॉज उसे ना ही हम गांव में गांव के अंदर कंक्लूड करेंगे, ना ही उसे शहर का मानेंगे, ठीक है, ठीक है, क्योंकि गांव में होता तो हम उसे पंचायत बना देते वहाँ पे, अगर शहर में होता तो म्यूनसिपालिटी बनता, बट क्योंकि हाँ ट्रांजिशन है इसलिए वहाँ पे भी म्यूनसिपालिटी होगी, ठीक है, बट वो एरिया क्या कहलाया जाएगा, ट्रांजिशनल एरिया है, ठीक है। और इस ट्रांजिशनल एरिया में बेसिकली नगर पंचायत को बनाया जाएगा, ठीक है। अगर स्मॉल अर्बन एरिया है, ठीक है, अर्बन तो है बट स्मॉल है, वहाँ पे म्यूनसिपल काउंसिल बनाई जाएगी। अगर लार्ज अर्बन एरिया है, मतलब एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन होती है, उस पॉपुलेशन से ज़्यादा अगर वहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है तो वहाँ पे म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन बनेगी, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें हैं एंड फर्दर डिटेल्स में हम म्यूनसिपालिटीज़ के चैप्टर में कवर करेंगे।
नेक्स्ट फीचर है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़। कोऑपरेटिव सोसाइटी भी हमारे ओरिजिनल constitution का पार्ट नहीं था। Ninety seventh constitution amendment act two thousand eleven में बेसिकली इसे जोड़ा गया हमारे constitution में पार्ट नाइन बी के तहत, और आर्टिकल कौन सा है two forty three Z H से लेके two forty three Z T, ठीक है। अब मेन चीज़ है कि कोऑपरेटिव बेसिकली होते क्या हैं, तो लोकल एरिया में, यानी जो लोकल ग्राउंड लेवल एरिया होता है, जैसे गाँव वाले एरियाज़ होते हैं ज़्यादातर, वहाँ पे ये आपको अच्छे से काम करते हुए नजर आती है। नॉर्मली क्या होता है, बहुत सारे लोग मिलकर अपना एक कोऑपरेटिव बना लेते हैं, बिकॉज कोई एक जने के पास इतना ज़्यादा पैसा तो होता नहीं है, इसलिए सब लोग क्या होता है मिलकर थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करके अपना कोऑपरेटिव बना लेते हैं। बट ये जब ये काम करती है कोई प्रॉफिट के बेसिस पे काम नहीं करती, ठीक है, और इसको कोई भी बना सकता है, ठीक है, और स्टेट लेवल भी कभी कभार कुछ फंड वगैरह देती हैं। सबसे बेस्ट एग्जांपल देखिए कोऑपरेटिव का, तो आपको पता है अमूल है, जो कि कोऑपरेटिव का ही एग्जांपल है कि किस तरीके से सबने मिलके जो है बेसिकली आज अमूल एक इतने ऊंचाइयों पे है, जो मिल्क वगैरह बनता है वो भी कोऑपरेटिव, यानी सब लोगों ने मिलके आके जो है इसको शुरू किया था। तो अगर हम बात करें आर्टिकल 19 हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसमें भी इसको जगह दी गई है कि हर एक सिटीज़न के पास राइट है कि वो अपना कोऑपरेटिव सोसाइटी को फॉर्म कर सकता है, ठीक है, अंडर आर्टिकल 19। साथ ही साथ डीपीएसपी भी इसको बात को प्रमोट करता है कि कोऑपरेटिव सोसाइटी जैसी चीज़ें होनी चाहिए। आर्टिकल 43 बी में ये चीज़ लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये बेसिकली अभी यहाँ पे सिर्फ इतना ही पढ़ने को मिलेगा, बाकी जो कोऑपरेटिव चैप्टर्स हैं वहाँ पे आपको अच्छे से डिटेल में से कराया जाएगा, ठीक है। हम नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे सारे जो Silent features थे constitution के ख़त्म हो गए हैं, तो जो कि हमने तीनों क्लास, मतलब ये थर्ड क्लास है आज इसकी, तो जितने भी फीचर्स थे हमने सारे कवर कर लिए हैं। अब हमारा मेन टॉपिक आता है क्रिटिसिज्म ऑफ द constitution, कि हमारे जो constitution है उसका क्रिटिसिज्म बेसिकली कैसे किया गया है, ठीक है। सबसे पहला क्रिटिसिज्म किया गया कि जो हमारा constitution है वो एक बोरोड constitution है, ठीक है। तो इस बात में कोई संदेह नहीं कि हमने जो constitution लिया है वो हर एक कंट्री से लिया है, ठीक है। बट इस बात को, इस क्रिटिसिज्म को गलत साबित करने के लिए बी आर अंबेडकर जी ने बहुत सी बातें बोली हैं। पहला कि ये जो constitution हमने बनाया है भले ही वो बोरोड क्यों ना हो, ठीक है, बट हमने इसे अपनी सोसाइटी के अकॉर्डिंग बनाया है। वहाँ के हमारी सोसाइटी के जो भी सोशल स्ट्रक्चर है, इकोनॉमिकल स्ट्रक्चर है, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, उस चीज़ों को, उस चीज़ों के अकॉर्डिंग हमने इसे ढाला है। ऐसा तो नहीं है सीधा कॉपी पेस्ट कर दिया, कर दिया है, ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ माइनॉरिटीज़ रहती हैं, क्योंकि हमारे इतने डाइवर्सिटी है, चाहे वो रिलीजन के बेसिस पे हो, ऐसी डाइवर्सिटी हमें किसी भी कंट्री में नहीं मिलेगी, ठीक है, क्योंकि सिर्फ हमारे यहाँ ही डाइवर्सिटी है। तो इसलिए हमने भले ही वहाँ से बोरो किया है, बट हमने अपनी सोसाइटी को ध्यान में रख के उसमें मॉडिफिकेशन करी है, तब जाके हमने उसे अपने constitution में लिखा है, ठीक है। साथ ही साथ बी आर अंबेडकर जी बोलते हैं कि कोई भी कंट्री का constitution उठा के देख लो, उस constitution में एक ही बात बोली जाती है कि एक सिविलाइज्ड नेशन को कैसे अपनी कंट्री को चलाना है, ठीक है। मतलब हर एक कंट्री में जो भी सिटीजन्स रहते हैं उन सबकी सेम प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो गरीबी हो, चाहे वो राइट्स से रिलेटेड बातें हों, या फिर यू नो कोई भी मतलब कोई और फंडामेंटल राइट हो, जैसे आपका मतलब वायलेंस से रिलेटेड कुछ हो, या फिर आपने कोई ऑफेंस कर लिया उससे रिलेटेड क्राइम में क्या चीज़ें होंगा, ठीक है। अब आप फिर वहाँ की जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है कैसे काम करेंगे, तो हर एक बेसिकली ऑर्गन्स जो होते हैं गवर्नमेंट के वो कैसे काम करेंगे, वही चीज़ें constitution में लिखी जाती हैं।
तो इसमें बी आर अंबेडकर जी कहते हैं तो हर, कि हर एक कंट्री का जो constitution है उन सब में सेम बातें लिखी हैं, तो हम अपने constitution में डिफरेंट क्या लेके आए, ठीक है। जो प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे हैं वही प्रॉब्लम्स जो हर एक कंट्री में फेस कर रही हैं, तो उन्होंने जिस तरीके से लॉ बनाए हैं, जो चीज़ें लेके आए हैं, हमने वो अगर वो चीज़ ले ली तो क्या इसमें डिफरेंस कर दिया, बिकॉज हम अपने constitution में ऐसे कोई यूनिक चीज़ ला ही नहीं सकते, ठीक है। तो जो आप हमें ये बार बार कहते हो कि हमने बोरो किया है, बोरो किया है, तो उसमें ऐसा कुछ बोरो जैसा कुछ है नहीं। जो हमारा है, मतलब जो हम फेस कर रहे हैं, जो हमारी प्रॉब्लम्स हैं उसको कैसे रिजॉल्व करना है, वो बातें हमने लिखी है, तो सिमिलरली वो अदर कंट्रीज़ ने भी लिखी है। तो आप देख सकते हैं जितनी भी कंट्री के आपके constitution हैं उनमें सेम ही चीज़ आपको देखने को मिलेगी। थोड़ा बहुत चेंजेस उन्होंने अपनी सोसाइटी के हिसाब से उसे भले किया हो, बट मेन जो क्रक्स है वो आपको सेम देखने को मिलेगा। और फिर अंबेडकर जी ये भी कहते हैं कि अगर जिन क्रिटिक्स को ऐसा लगता है कि सच में हमने कुछ चेंज नहीं किया, कोई मॉडिफिकेशन नहीं लेके आए अपने constitution में, सीधा उठाया बाहर की कंट्री से सीधा हमने अपने constitution में डाल दिया, तो इट मीन्स उन लोगों ने हमारा constitution आज तक पढ़ा ही नहीं। बिकॉज अगर उन्हें पढ़ा होता तो उन्हें पता चलता कि कितने मॉडिफिकेशन के साथ और कैसे कैसे चीज़ें हमने डाली हैं। इसलिए नहीं, मतलब हमारी मतलब पूरे वर्ल्ड में किसी भी कंट्री का इतना बल्कि और इतना लेंथियस्ट constitution नहीं है जितना हमारा है, ठीक है। तो इटसेल्फ ये चीज़ क्या दर्शाता है कि हमने उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस किए हैं। तो वो बेसिकली बोरोड तो है, बट हमने कुछ उसमें अमेंडमेंट्स किए हैं, कुछ मॉडिफिकेशंस किए, तब जाके हमने उसे इंक्लूड किया है। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म है कि कार्बन कॉपी ऑफ 1935 एक्ट, ठीक है। तो क्रिटिसिज्म बेसिकली इसलिए किया गया because government of India act 1935 act जब आया था तो बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो उसमें सही थी, इसलिए जब बी आर अंबेडकर जी को लगा कि इसमें से कुछ चीज़ हम उठा सकते हैं तो उन्होंने उसको कॉपी कर लिया, ठीक है। अब बहुत से क्रिटिस जो क्रिटिक्स होते हैं उन्होंने क्या क्या क्रिटिसिज्म किए इसके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एन श्रीनिवासन की। तो उन्होंने बेसिकली कहा है कि चाहे वो लैंग्वेज के बेसिस पे हो या सब्सटेंसेस के बेसिस में हो, हर चीज़ को कॉपी कर दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से, ठीक है। इसके साथ साथ सर सर आइवर जेनिंग्स भी ये बोलते हैं कि पूरा का पूरा हर एक प्रोविजंस को एकदम कॉपी पेस्ट किया गया है, ठीक है, इंडिया के constitution में। सिमिलरली पी आर देशमुख का भी यही मानना है, जो कि मेंबर थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, उन्होंने भी ये कहा कि चलो ठीक है, हम मानते हैं कि हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को पूरा का पूरा कॉपी कर लिया है, बट एक ऐसी चीज़ है जो उसमें नहीं थी और हमने ऐड करी है, वो है एडल्ट फ्रेंचाइजी। ऑब्वियसली उस समय एडल्ट फ्रेंचाइजी जैसी चीज़ तो थी नहीं, बहुत ही लिमिटेड थी, बट क्योंकि जब हमारा constitution बना तो हमने इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया। अब इन सारी क्रिटिसिज्म को देखते हुए बी आर अंबेडकर जी क्या कहते हैं, उनका जो आंसर था एकदम सटीक था। उनका मानना था कि मुझे इस बात में कोई भी अपॉलोजी नहीं है कि मैंने जो बोरो किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को, तो मुझे इस बात में कोई शर्म नहीं है। क्यों शर्म नहीं है? बिकॉज अगर मान लो constitution में अगर कोई भी फंडामेंटल आइडियाज़ हैं तो वो आइडियाज़ तो सेम होने चाहिए, ठीक है। उसमें तो किसी भी कंट्री का कोई पेटेंट राइट नहीं है, ठीक है। जैसे कि हम आजकल देखते हैं कोई भी एक नई चीज़ बनती है तो उसमें लोग ज़्यादातर पेटेंट कर लेते हैं कि ये आइडिया हमारा है, ठीक है, हमने इसको सोचा है। बट जो चीज़ फंडामेंटल है, ठीक है, जो फंडामेंटली ट्रू है सबके लिए, आप उसमें कैसे पेटेंट रख सकते हो।
यानी कि अगर हम बात करें किसी भी कंट्री की, फॉर एग्जांपल हम ब्रिटिश कंट्री की बात कर, ब्रिटिश की ही बात करें, तो अगर ब्रिटिशर्स के यहाँ पे यानी ब्रिटेन में अगर कोई भी फंडामेंटल आइडिया है, जैसे कि मान लो उनके पास राइट है, बेसिकली फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने का राइट है, या फिर कि uh, कोई भी यू नो लाइफ डिग्निटी है, ठीक है, लाइफ एंड डिग्निटी है उनकी, तो ये सारे लाइफ ये सब राइट्स जो दिए हुए हैं उन्होंने अपने सिटीजन्स को, ऐसा तो नहीं है वो पेटेंट है उनका कि ये जो राइट्स उन्होंने अपने सिटीजन्स को दिए हैं वो हम अपने सिटीजन्स को नहीं दे सकते। तो अगर ऐसा नहीं है तो फिर मैं क्यों सॉरी फील करूँ कि मैंने जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से उठाया है, ठीक है, तो इसमें कोई भी पेटेंट नहीं था, तो हर एक हर एक हर एक कंट्री के लिए ये इसका अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, ठीक है। बट वो एक चीज़ के लिए सॉरी फील करते हुए ये कि जो डिटेल्स थी एडमिनिस्ट्रेशन की वो उन्होंने बेसिकली पूरी की पूरी कॉपी करी है। इट मीन्स कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में जो भी एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाएगा, जैसे ग्राउंड लेवल पे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कैसे काम करेंगे और हाई कोर्ट कैसे काम करेंगे, मतलब सिमिलरली जो लेजिस्लेचर्स हैं वो कैसे काम करेगा, एग्जीक्यूटिव का काम क्या होगा, प्राइम मिनिस्टर का काम क्या होगा, तो वो सारी चीज़ें हमने एज इट इज़ उठा ली हैं, ठीक है। पर इसमें बी आर अंबेडकर जी कहते हैं कि हाँ मैं सॉरी फील करता हूँ कि हमने इसमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं की, मतलब हम चाहते तो इस एडमिनिस्ट्रेशन को थोड़ा सा चेंज कर सकते थे, बट हमने नहीं किया। क्यों नहीं किया? बिकॉज कहीं ना कहीं हम इस चीज़ के यूज टू हो चुके थे, क्योंकि इतने साल से ब्रिटिशर्स हमारे साथ थे, उन्होंने जिस तरह का एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया में किया वो चीज़ें हम समझने लग गए थे, इसलिए हमारे देश की जनता इस चीज़ को समझती थी और इसीलिए हमने इस एडमिनिस्ट्रेशन को सेम रहने दिया, ठीक है। तो ये इसका आंसर उन्होंने इस तरह से दिया। थर्ड क्रिटिसिज्म हम देखते हैं अन इंडियन और एंटी इंडियन। तो इसमें बेसिकली बोला गया है कि इनका मानना था कि जो हमारा constitution है बेसिकली वो हमारे पॉलिटिकल ट्रेडिशन को, जो इंडिया की स्पिरिट थी उसको बेसिकली रिफ्लेक्ट नहीं करता। यानी अंग्रेज़ों से पहले जिस तरह से आ, काम किया जाता था, जिस तरह से देश चलाया जाता था, वैसी चीज़ इन्हें चाहिए थी, बट क्रिटिक्स का मानना है वो चीज़ हमें नहीं मिली, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट क्रिटिक की, जो थी के हनुमंथिया, ठीक है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के मेंबर थे। उन्होंने कमेंट किया था कि हमें बेसिकली म्यूजिक चाहिए था वीणा सितार का, बट हमें क्या दिया गया, इंग्लिश बैंड दिया गया। तो एक तरह से वो बोलना चाहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स जो थे उन्होंने बेसिकली ब्रिटिशर्स जैसी चीज़, मतलब जो ब्रिटिशर रूल करके गए हैं उन्हीं के एडमिनिस्ट्रेशन को क्यों ही रखा, जो हमारा ऑलरेडी इंडिया इतना यू नो रिच कंट्री था, ब्रिटिशर्स से पहले जिस तरह से कानून, मतलब आप देख सकते हो मुगलों ने राज किया, मराठास ने राज किया, तो उनका खुद का एक एडमिनिस्ट्रेशन पैटर्न था, ठीक है, हाँ उसको क्यों नहीं हम फॉलो कर सकते थे, ठीक है। तो ये सब क्रिटिक्स उन्होंने कहा, ठीक है। तो इन सब का बस बेसिकली कहना यही था कि जो फीलिंग थी इंडियंस की कि हमारा जो खुद का जो था वो चीज़ हम मिस करते हैं इस constitution में, ठीक है, जबकि ऐसा कुछ ऐसा था नहीं। इंडिया ने बेसिकली ब्रिटिश मॉडल को, जो कि हम मॉडर्न मॉडल मॉडर्न मॉडल माना जाता है, तो वो इसलिए लिया बिकॉज सोसाइटी इस तरह से डेवलप्ड हो रही थी हो रही थी कि हम पुराने सिस्टम में नहीं जा सकते थे, ठीक है, जैसा कि हम जानते हैं। और दूसरा, हम ब्रिटिश मॉडल्स के इतने ज़्यादा ठीक है। तो हम ब्रिटिश मॉडल के इतने ज़्यादा यूज टू हो गए थे, जैसे हमने बात की थी कि इसको छोड़ पाना मुश्किल था, ठीक है। और जिस टाइम पे हमें इंडिपेंडेंस मिली 1947 में, ऑलरेडी हर एक कंट्री इतनी ज़्यादा डाइवर्स हो चुकी थी, इतनी ज़्यादा है ना एडवांस होती जा रही थी, हमें ऑलरेडी फोकस करना था आने वाली चीज़ों पे, ठीक है। पुरानी सभ्यताओं या फिर पुरानी चीज़ों को लेकर बढ़ पाना काफ़ी मुश्किल था, ठीक है। नई चीज़ें करना या फिर नई एडवांसमेंट लाना अपने you know constitution में, अपने एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। आज हम जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो सिविल सर्विस हो या फिर अदर चीज़ें हों, ये कौन लेके आया था? क्या इंडिया में पहले से सिविल सर्विस थे? नहीं, ब्रिटिशर्स बेसिकली इसको लेके आए थे। एंड इसमें कोई डाउट नहीं है कि आज सिविल सर्वेंट भले ही ब्रिटिशर्स की देन है, बट इंडियंस जब इसमें you know काम कर रहे हैं और देश को सबसे बड़ी चीज़ जो चला रही है वो सिविल सर्वेंट्स ही हैं, because उनके द्वारा बनाई गई पॉलिसीज़, उनके द्वारा इंप्लीमेंट की गई पॉलिसीज़ बहुत हाई लेवल पे जो है काम करती हैं, ठीक है। तो क्रिटिसिज्म देखो चलता ही रहेगा, हमें बस कोशिश ये करनी है कि हम अपने constitution पे भरोसा रखें और इस चीज़ को माने कि हमारे जो constitution बनाया गया है वो जिस परिस्थितियों में बनाया गया है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है और इससे बेस्ट constitution बनना इम्पॉसिबल था, ठीक है। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म है कि अन गांधीयन constitution है, ठीक है। यानी कि क्रिटिसिज्म इस बात का किया गया है कि जब constitution बनाया गया तो महात्मा गांधी की जो फिलोसफीज़ थी, उनके जो आइडियाज़ थे, उनको बेसिकली रखे नहीं गए, जबकि उनको फादर माना जाता है इंडियन नेशन का, ठीक है। और ऐसा कहा गया कि because B R Ambedkar ji और गांधी जी के बीच में काफ़ी ज़्यादा मनमुटाव था, इसलिए कहीं ना कहीं बी आर अंबेडकर जी को क्रिटिसाइज़ कर रहे थे कि आपने महात्मा गांधी की जो आइडियोलॉजीज है उसको क्यों नहीं रखा, ठीक है। और स्पेशली मेंशन किया गया विलेज पंचायत का और डिस्ट्रिक्ट पंचायत का, बिकॉज गांधी जी हमेशा पंचायत को पावर देने के लिए हमेशा ज़्यादा बोला करते थे कि पंचायत अगर काफ़ी ज़्यादा उनके पास बेसिकली पावर होगा, ग्राउंड लेवल में पावर होगी, तो वो अच्छे से डेवलपमेंट कर पाएंगे, ठीक है। जबकि हम जानते हैं हमारे ओरिजिनल constitution में पंचायत का नाम बिल्कुल भी नहीं था, वो तो बाद बाद में जाके इसको बेसिकली रखा गया, ठीक है। तो इस बात को के हनुमंथैया ने भी बहुत बोला कि महात्मा गांधी और बेसिकली अंबेडकर जी के मनमुटाव के कारण चीज़ें इसलिए महात्मा गांधी की आइडियोलॉजीज़ को नहीं रखी गई होंगी। सिमिलरली टी प्रकाशन का भी यही मानना था, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के मेंबर थे, कि अंबेडकर जी ने बेसिकली इसलिए ऐसा किया होगा बिकॉज उन्होंने गांधीयन मूवमेंट को कभी पार्टिसिपेट नहीं किया, ठीक है। यानी गांधी जी ने जो भी मूवमेंट चलाए थे फ्रीडम से रिलेटेड, उनमें बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं किया और यही कारण था कि उन्होंने गांधीयन आइडियाज़ को कभी भी इनकॉर्पोरेट नहीं किया, ठीक है। बट अगर इन सारी क्रिटिसिज्म को देखा जाए तो ये गलत होगा कहना, बिकॉज अगर जब आप डीपीएसपी देखते हैं, directive principle of state policies देखते हैं, तो उसमें गांधीयन एक तरह की फिलॉसफी है जो आपको उसमें देखने को मिलेंगी, यानी कैसे गांधी जी ने जो जो चीज़ें कही थी वो सारी के सारे उसमें इंकॉर्पोरेट की गई हैं। तो ये कहना गलत होगा कि गांधी जी के आइडियाज़ को constitution में जगह नहीं मिली है। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म हुआ है कि हमारा जो constitution है वो एलिफेंटाइन साइज़ है, मतलब बहुत बड़ा constitution है, और उनका मानना था कि ये बहुत ज़्यादा बल्कि है, काफ़ी डिटेल में लिखा गया है और अननेसेसरी एलिमेंट्स को इसमें जोड़ा गया है, ठीक है। और जो सर एवर जेनिंग्स थे, जो कि ब्रिटिश के कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट भी थे, उनका मानना था कि इतना चीज़ों की ज़रूरत नहीं थी, इसको इतना बल्कि बनाने की ज़रूरत नहीं थी, बिकॉज जितना ज़्यादा बल्कि होगा लोगों के लिए इसे पढ़ पाना उतना मुश्किल होगा, ठीक है। साथ ही साथ एच वी कामत नाम के एक मेंबर थे ठीक है, जो कि बेसिकली मेंबर थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, और उन्होंने बात बोली थी क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो एम्बलम है वो खुद एक एलिफेंट बेसिकली एम्बलम के तौर पे लगा रखा है, और इसमें एलिफेंट बेसिकली इसलिए हम इन्होंने चूज़ किया बिकॉज ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है अपने आप में एक एलिफेंट के साइज़ है, मतलब इतना बड़ा है, जैसे एलिफेंट बहुत ज़्यादा भारी होता है, बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, एनिमल होता है, उसी तरह से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी इतना ज़्यादा बल्कि कर रखा है, ठीक है। तो इस तरह की बातें उन्होंने कही, ठीक है। बट बट जैसा कि हम जानते हैं कि इसका साइज़ जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, बिकॉज हर एक चीज़ को इसमें इनकॉर्पोरेट किया गया है कि स्टेट गवर्नमेंट कैसे फंक्शंस करेगी, हर एक मतलब चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो एग्जीक्यूटिव हो, लेजिस्लेटिव हो, हर एक सेक्शन कैसे कैसे काम करेगा, वो सारी चीज़ें इसमें मेंशन की गई हैं। इस इसलिए एक कारण है कि इतना ज़्यादा बल्कि है, ठीक है। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म जो है वो है पैराडाइज ऑफ द लॉयर, ठीक है। इसको बेसिकली पैराडाइज माना गया लॉयर्स का, मतलब कि क्रिटिक्स का मानना है कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है उसकी जो लैंग्वेज है काफ़ी ज़्यादा लीगल है, ठीक है। ऑलरेडी लीगल लैंग्वेजेस को पढ़ना, उसको इंटरप्रेट कर पाना बहुत मुश्किल होता है एक नॉर्मल पर्सन के लिए, ठीक है। और सर एडवर्ड जेनिंग्स का भी मानना यही था, और उन्होंने ये लाइन लिखी थी कि लॉयर्स ऑफ मतलब बेसिकली लॉयर्स पैराडाइज है। बिकॉज क्यों ऐसा उन्होंने कहा, बिकॉज उनका मानना था कि अगर लोग जब कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे, ठीक है, तो लोग जब कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद उन्हें जब समझ नहीं आएगा तो वो क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लिटिगेशन फाइल करेंगे कोर्ट में, और जितनी ज़्यादा लिटिगेशन होगी उतना मतलब उतना ज़्यादा आपको कोर्ट के चक्कर काटने पड़ेंगे, और कोर्ट के चक्कर काटने पड़ेंगे इट मीन्स आपको लॉयर्स की हेल्प लेनी पड़ेगी, ठीक है। और हो सकता है कि इस दौरान आपको बेसिकली जो मिलना चाहिए, जो बेसिकली कहते हैं ना जस्टिस मिलना चाहिए, जो सच का पता आपको होना चाहिए, वो चीज़ आपको नहीं पता चल जाएगा, पता पता लग पाएगा, ठीक है। तो मतलब बेसिकली टाइम बहुत वेस्ट होगा इन सब चीज़ों में, ठीक है, क्योंकि लीगल चीज़ें आप हमारी और आपकी समझने से तो आएगी नहीं, ज़्यादातर आपको लॉयर्स की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो कहीं ना कहीं उनका मानना ये था कि लॉयर्स ने जानबूझ के इसको इतना ज़्यादा लीगल बनाया है तो कहीं बनाया है ताकि कहीं ना कहीं उनकी कमाई हो सके, ठीक है, क्योंकि बाद में लोग उनके पास से आएंगे पूछने के लिए कि भाई इस कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा है, हमारे जो राइट्स हमें दिए गए हैं हमें समझ नहीं आ रहा है, हमें पढ़ के बताओ। तो इस चीज़ का बेसिकली क्रिटिसिज्म किया गया है, ठीक है, जो कहीं ना कहीं बेसिकली एक हद तक सही भी है, बिकॉज लीगैलिटी जैसी चीज़ें ऐसी होती है क्योंकि आम जनता के लिए ही सब कुछ है, चाहे वो फंडामेंटल राइट्स हो कुछ भी हो। अगर गरीब जनता या आम जनता इस चीज़ को समझ नहीं पाएगी उनके अधिकार क्या है, तो फिर फ़ायदा ही क्या है इन सब चीज़ों का, ठीक है। बट क्योंकि अब काफ़ी चीज़ें हो चुकी हैं, बहुत सारे ऐसे मीडियम्स आ गए हैं जहाँ पे लोगों को अवेयर किया जाता है उनके राइट्स क्या हैं, ठीक है। तो भले उस टाइम पे इतनी ज़्यादा लीगल चीज़ें थी, बट अब धीरे धीरे इसको रिजॉल्व किया जा रहा है। आज भी हम जब Laxmikant जैसी चीज़ पढ़ रहे हैं तो Laxmikant मतलब ऑलरेडी आप जब बेयर कॉन्स्टिट्यूशन उठा के देखोगे तो वहाँ पे आपको बहुत लीगल चीज़ें मिलेंगी जो कि समझना बहुत मुश्किल है। बट क्योंकि किताब जिन्होंने बनाई है Laxmikant, उन्होंने इस चीज़ को इतना ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दिया है कि आज हम और आप चीज़ें, ठीक है, कि आज हम और आप मिलकर इस चीज़ को पढ़ पा रहे हैं, उसको समझ पा रहे हैं, और हमारे जो राइट्स हैं या फिर कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या छोटी से छोटी चीज़ लिखी हुई है उस चीज़ को समझ पा रहे हैं, ठीक है। भले ही चीज़ पहले प्रॉब्लम हो बट आज इसका सोल्यूशन निकल चुका है, ठीक है। तो ये सारे क्रिटिसिज्म हमने देखे एंड आई होप आपको सारे क्रिटिसिज्म समझ में आ गए हों। अब हम आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है हमारे कुछ शेड्यूल्स हैं, ठीक है, जिसमें आपको पता होना चाहिए फर्स्ट शेड्यूल हो या सेकंड शेड्यूल्स हो, ठीक है, उसमें क्या क्या चीज़ें मेंशन की गई हैं। अगर हम फर्स्ट शेड्यूल की बात करें तो उसमें बेसिकली स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी के बारे में बताया गया है, ठीक है, कौन कौन से स्टेट्स हैं और टेरिटोरियल जुरिडिक्शन बेसिकली क्या होगा, यूनियन टेरिटरी कौन कौन सी और कहाँ तक उसका एक्सटेंट है। तो ये सिर्फ आपको यू नो लर्न करने के पर्सपेक्टिव से है, इसमें बिल्कुल समझने ऐसा कुछ नहीं है, बस आपको एग्जामिनेशन में पूछ सकता है कि किस शेड्यूल में किस चीज़ के बारे में मेंशन किया गया है, तो आपको इसको लर्न करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है सेकंड शेड्यूल, जो कि एमुलेंट्स, अलाउंस एंड प्रिविलेजेस की बात करता है, ठीक है, किन किन की, तो यहाँ पे जो नाम लिखे हुए हैं, जैसे हमारा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हो गया, ठीक है, गवर्नर, किन को क्या क्या अलाउमेंट्स मिलेंगे, अलाउंसेस मिलेंगे, क्या क्या प्रिविलेजेस इन्हें मिलेंगे जब ये अपने ऑफिस के दौरान होंगे, ठीक है। और स्पीकर हो गया, डिप्टी स्पीकर हो गया लोकसभा का, चाहे वो चेयरमैन हो या डिप्टी चेयरमैन हो राज्यसभा का, स्पीकर हो या डिप्टी स्पीकर हो लेजिस्लेटिव असेंबली का स्टेट्स में, या फिर कोई जज हो सुप्रीम कोर्ट का, या फिर हाई कोर्ट का, या फिर कैग हो यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ठीक है। तो इन सब के बारे में कहाँ पे लिखा है, सेकंड शेड्यूल में। थर्ड शेड्यूल की बात करते हैं तो ये बेसिकली ओथ एंड अफर्मेशन के बारे में बताता है कि कौन कौन सी किस किस तरह की ओथ है और कौन बेसिकली कौन लोग किस तरह की ओथ लेंगे, ठीक है। तो इसमें किस किस की ओथ को मेंशन किया गया है, यूनियन मिनिस्टर्स की, और पार्लियामेंट में जो कैंडिडेट्स होते हैं इलेक्शन के टाइम कौन सी ओथ लेते हैं, सिमिलरली जो मेंबर्स होते हैं पार्लियामेंट के एंड सुप्रीम कोर्ट के जजेस हो गए, कैग हो गया, स्टेट के मिनिस्टर्स हो गए, ठीक है, और वो कैंडिडेट्स जो बेसिकली स्टेट लेजिस्लेचर के इलेक्शन में पार्टिसिपेट लेते हैं उन्हें कौन सी ओथ लेनी है, एंड मेंबर्स हो गए स्टेट लेजिस्लेचर के एंड जजेस हो गए हाई कोर्ट के, ठीक है। तो ये सारे लोग बेसिकली कौन कौन सी ओथ लेते हैं वो सबका मेंशन यहाँ पे किया गया है। अब सबसे बड़ा डिफरेंस ये आता है कि ओथ तो हमें समझ में आती है कि कोई भी चीज़ जब आप शपथ लेते हो किसी चीज़ की, ठीक है, उसे ओथ कहते हैं, बट अफर्मेशन क्या होता है, क्योंकि हम जानते हैं बहुत से लोग होते हैं भगवान पे विश्वास नहीं रखते, तो जैसे कि हम बोलते हैं ना कि मैं भगवान को साक्षी मान के ये चीज़ बोलता हूँ, तो हम लोग क्या करते हैं भगवान को कंसिडर करते हैं, उनको उनको लेकर हम ओथ लेते हैं। बट अफर्मेशन बेसिकली वो होते हैं जहाँ पे आप गॉड को ना लेके आओ, बिकॉज कुछ लोग होते हैं जो गॉड पे बिलीव नहीं करते, तो वो अफर्मेशन उसको कहा जाता है, ठीक है। तो ये तीन शेड्यूल्स हमने पढ़ लिए। नेक्स्ट शेड्यूल जो है हमारा फोर्थ है, जिसे हम देखते हैं। फोर्थ शेड्यूल में बेसिकली किसके बारे में बताया गया है, allocation of seats in Rajya Sabha, ठीक है। तो जो राज्यसभा में जो सीट्स किस तरह से लोड मतलब एलोकेट्स की जाएंगी, चाहे वो स्टेट्स हो यूनियन टेरिटरीज, यानी हर एक स्टेट से कितनी सीट्स होंगी राज्यसभा में, हर एक यूनियन टेरिटरी की कितनी सीट्स होंगी राज्यसभा में, इस चीज़ को बेसिकली बताया गया है, ठीक है। फिफ्थ शेड्यूल की बात करते हैं तो फिफ्थ शेड्यूल बेसिकली बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन का क्या होगा और कंट्रोल किस तरह से होगा schedule caste and schedule area का, ठीक है। मतलब schedule area schedule tribes basically किस तरह से उनका एडमिनिस्ट्रेशन होगा, हम कैसे उनको कंट्रोल मतलब कर सकते हैं, यू नो, उससे रिलेटेड प्रोविजंस फिफ्थ शेड्यूल में डाले गए हैं। अगर हम सिक्स्थ शेड्यूल की बात करते हैं तो यहाँ पे बेसिकली ट्राइबल एरिया के एडमिनिस्ट्रेशन की बात की गई है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। फिफ्थ में बेसिकली शेड्यूल एरिया और शेड्यूल ट्राइब्स है एंड uh, बाकी जो मतलब ये चार इसमें कवर हो जाते हैं, रेस्ट ऑफ द चीज़ें जो भी आती है फिफ्थ शेड्यूल के अंदर कवर की गई हैं, ठीक है। तो फिर बेसिकली किन चार एरिया के बारे में उन्होंने बात की है, तो आपका एक असम हो गया, ठीक है, दूसरा आपका मेघालय हो गया एंड तीसरा त्रिपुरा हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे चार एरियाज़ की बात की गई, पहला है असम, मेघालय, त्रिपुरा। अब ये फोर्थ बेसिकली गलती से इसमें ऐड नहीं हो पाया, तो याद रखना फोर्थ बेसिकली क्या है, मिजोरम है। तो जब आप पीडीएफ लेंगे तो मिजोरम यहाँ पे आपको ऐड दिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। अभी इसमें गलती से ये छूट चुका है कॉलम। नेक्स्ट है आपका सेवन शेड्यूल, जहाँ पे डिवीजन ऑफ पावर्स की बात करिए यूनियन और स्टेट्स के बीच में कैसी होंगी। तो डिवीजन ऑफ पावर्स में आपका तीन लिस्ट आता है, एक यूनियन लिस्ट होता है जिसमें 98 सब्जेक्ट्स हैं, एंड आपका स्टेट लिस्ट है जिसमें 59 सब्जेक्ट हैं, और कॉन्करेंट में 52 सब्जेक्ट्स को रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा एट्थ शेड्यूल है जो कि लैंग्वेजेस के बारे में बात करता है। ओरिजिनली देखा जाए तो 14 लैंग्वेजेस थी, बट अब जो है 22 लैंग्वेजेस हो चुकी हैं, ठीक है। ओरिजिनली अगर हम 14 लैंग्वेज की बात करते हैं वो कौन कौन सी थी, तो पहली थी आपकी असम, असामीज़, बंगालीज़ एंड गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, तमिल, तेलुगु एंड उर्दू, ठीक है। ये चौदह लैंग्वेजेस थी हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट में। एंड बाद में धीरे धीरे और लैंग्वेजेस को ऐड किया गया, जैसे सिंधी एक लैंग्वेज थी जिसे twenty first constitution amendment act nineteen sixty seven के तहत ऐड किया गया। एंड उसके बाद कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, इनको seventy first constitution amendment act nineteen ninety two में ऐड किया गया। नेक्स्ट है बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, इनको ninety second constitution amendment act दो हज़ार तीन के तहत ऐड किया गया। एंड लास्ट है उड़िया, तो उड़िया बेसिकली इसको ऐड नहीं किया गया है, उड़िया का बेसिकली नाम चेंज किया गया है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो उड़िया ऑलरेडी हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट था, बट उसको वहाँ पे उड़िया बेसिकली बोला प्रोनाउंस किया जाता था, जबकि इसका नाम को चेंज करके उड़िया कर दिया गया है। तो किस अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू किया गया, ninety six constitution amendment act दो हज़ार ग्यारह में। नेक्स्ट है नाइन्थ शेड्यूल है जो कि एक्ट एंड रेगुलेशंस के बारे में बात करता है, ठीक है, कि जो स्टेट लेजिस्लेचर्स थी उन्होंने कुछ बेसिकली लैंड रिफॉर्म से कुछ मतलब एक्ट लेके आएंगी एंड उन्होंने साथ ही साथ अबॉलिश किया जो पहले चला रहा था ज़मींदारी सिस्टम, एंड पार्लियामेंट भी ने भी बेसिकली इस मैटर में जो जो एक्ट लाए गए हैं वो सब इसमें रखे गए हैं, ठीक है। सिमिलरली ये जो नाइन्थ शेड्यूल है इसको कब ऐड किया गया था, तो हम फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 में इसको ऐड किया गया था। एंड ये बेसिकली प्रोटेक्ट करता है वो सारे लॉज को जो कि इसमें रखे गए हैं। किससे प्रोटेक्ट करता है, जुडिशियल स्क्रूटनी से, ठीक है। पर जुडिशियल स्क्रूटनी से भले ही उसे प्रोटेक्ट करता है, पर जुडिशरी ने ये बात बोली है कि अगर इसमें ऐसा कोई भी एक्ट ला दिया गया है जिसके कारण फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो इसमें जुडिशियल रिव्यू किया जाएगा, ठीक है। तो 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जो लॉज रखे गए हैं शेड्यूल के अंदर तो कब से किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। तो अप्रैल 24 1973 के बाद से कोई भी ऐसा लॉ जो इस नाइन्थ शेड्यूल में रखा गया है वो ओपन है जुडिशियल रिव्यू के लिए, ठीक है। अगर यानी कॉन्स्टिट्यूशन को या किसी भी फंडामेंटल राइट्स को अगर हनन करेगा तो उसमें जुडिशियल रिव्यू करके इसे अनकॉन्स्टिट्यूशन करार दे सकते हैं। नेक्स्ट है टेंथ शेड्यूल है। टेंथ शेड्यूल बेसिकली डिस्क्वालिफिकेशन की बात करता है, किसका मेंबर्स चाहे वो पार्लियामेंट के हों या फिर स्टेट लेजिस्लेचर के हों। क्यों डिफेक्शन, जब ग्राउंड ऑफ डिफेक्शन की बात हो तब यहाँ पे उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, जो कि हम आगे अच्छे से देखेंगे पार्लियामेंट वाले चैप्टर में कि बेसिकली कुछ ऐसे रीजंस होते हैं जहाँ पे वो अगर वो पर्टिकुलर मेंबर्स जो हैं बेसिकली अपनी सीट छोड़ के किसी और पार्टी के साथ मिल जाते हैं तो उसे बेसिकली डिफेक्शन कहा जाता है। और इस चीज़ को बेसिकली कब ऐड किया गया था, fifty second constitution amendment act nineteen eighty five में, और इसको हम एंटी डिफेक्शन लॉ भी बेसिकली कहते हैं, ठीक है। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट शेड्यूल है बेसिकली इलेवन शेड्यूल है। इस इलेवन शेड्यूल ने uh, पंचायत को ऐड किया था कॉन्स्टिट्यूशन में एंड ट्वेंटी नाइन ऐसे मैटर्स है जिस पे पंचायत जो है डील करता है, और seventy third constitution amendment act nineteen ninety two के तहत इसको ऐड किया गया था।
सिमिलरली ट्वेल्थ शेड्यूल है जो कि म्यूनसिपालिटी की बात करता है और ये एटीन मैटर्स को डील करता है और इसको seventy fourth constitution amendment act nineteen ninety two के तहत इसको ऐड किया गया था हमारे constitution में। तो ये ट्वेल्व शेड्यूल्स हमने देख लिए हैं, ठीक है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट आगे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे कुछ बोरोड फीचर्स हैं जो हमने कहाँ से लिए वो हमें पता होना चाहिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहला हमारा फीचर है, है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 से हमने क्या क्या चीज़ें बेसिकली ली हैं। तो पहला है federal scheme, office of governor, judiciary, public service commission, emergency provision, administrative details, ठीक है। तो ऑलरेडी इन सब चीज़ों को, हर एक चीज़ को बेसिकली काफ़ी ज़्यादा डिटेल में हमने पहले कवर कर लिया है। होप आपको समझ में आ गया होगा इन सारे फीचर्स को। नेक्स्ट है ब्रिटिश constitution से हमने क्या क्या चीज़ें बोरो की गई हैं। पहला है पार्लियामेंट्री सिस्टम को, क्योंकि हम इसके काफ़ी ज़्यादा हैबिचुअल हो गए थे, रूल ऑफ लॉ को, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर को, सिंगल सिटीजनशिप को, कैबिनेट सिस्टम को, और प्रेरोगेटिव रिट्स जो होती हैं जो सुप्रीम कोर्ट इशू करता है, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस क्या होंगी, बाइकैमरलिज्म क्या होगा, इन सबको हमने ब्रिटिश constitution से उठाया है। नेक्स्ट है यूएस की constitution से क्या क्या लिया है, तो वहाँ से हमने लिया है फंडामेंटल राइट्स को, जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को, जुडिशियल रिव्यू को, प्रेसिडेंट के इम्पीचमेंट को, और कैसे सुप्रीम कोर्ट को रिमूव करना है या फिर हाई कोर्ट के जजेस को रिमूव करना है, और वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट को हमने यहाँ से लिया है, ठीक है। तो ये सारी फैक्चुअल चीज़ें हैं, बस आपको वन लाइनर के तौर पे इसको याद रखनी है। नेक्स्ट है आपका आयरिश constitution. आयरिश constitution से यानी जो आयरलैंड का जो constitution है वहाँ से हमने क्या क्या लिया है, तो वहाँ से हमने बेसिकली लिया है DPSP, directive principle of state policy, and nomination कैसे करना है मेंबर्स का राज्यसभा में, एंड इलेक्शन जो होता है प्रेसिडेंट का, तो किस मैथ किस मेथड से बेसिकली इलेक्शन होगा प्रेसिडेंट का, वो भी हमने आयरिश constitution से लिया है। नेक्स्ट है कैनेडियन constitution से हमने क्या लिया है, तो यहाँ से हमने लिया है federation with a strong centre, ठीक है, कि ऐसा मतलब फेडरेशन तो है कि स्टेट और सेंटर के बीच में पावर डिवाइड है, बट स्ट्रॉन्ग कौन है, सेंटर है। नेक्स्ट लिया है हमने रेजिडुअरी पावर जो है सेंटर के पास में ही रहेगी, अपॉइंटमेंट कैसे होगा स्टेट के गवर्नर का सेंटर के द्वारा, ये भी हमने लिया है। एडवाइजरी जुडिक्शन जो होता है सुप्रीम कोर्ट का, ये भी हमने कनाडा से उठाया है। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलियन constitution से हमने क्या लिया है, तो सबसे पहले हमने लिया है कॉन्करेंट लिस्ट को। नेक्स्ट है freedom of trade, commerce and intercourse कैसे होगा वो, एंड जॉइंट सीटिंग जो होती है two houses of the parliament की, वो भी हमने यहाँ से लिया है। नेक्स्ट है लास्ट जापानीज constitution, जिससे हमने सॉरी लास्ट नहीं है, तो जापान से हमने क्या लिया है, प्रोसेस एस्टेब्लिश बाय लॉ, ठीक है, जो हमने ऑलरेडी डील किया है कि process establish by law basically किस तरीके से अलग है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ से, कि process establish by law basically कोई भी लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशन तब बोल सकता है जब वो सब्सटेंटिव ग्राउंड के बेसिस पे डील करे, यानी अगर कोई लॉ पर्टिकुलरली constitution को कोई हार्म कर रहा है या फिर उसके किसी पर्टिकुलर प्रोविजन को बेसिकली वॉयलेट कर रहा है, तब हम तब बेसिकली जुडिशरी जो है इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह सकती है। जबकि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में क्या देखा जाता है, एक तो सब्सटेंटिव ग्राउंड पे देखा जाता है यानी constitution को, और साथ साथ जो जनता है बेसिकली सिटीजन्स हैं, ठीक है, उन पे वो लॉ किस तरह से अप्लाई किया जाएगा, उनको किसी उस लॉ की वजह से कोई नुकसान ना हो, वो चीज़ भी चेक की जाती है, ठीक है।
तो यहाँ पे हमारी चारों ख़त्म होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं साउथ अफ्रीकन constitution से हमने क्या लिया है। तो यहाँ से हमने बेसिकली लिया है procedure for amendment of the constitution, यानी किस तरह से constitution में अमेंडमेंट करना है, तो वो चीज़ें हमने साउथ अफ्रीका से उठाई है। साथ ही साथ मेंबर्स जो होते हैं राज्यसभा के, उनके कैसे इलेक्शन करना है, वो भी हमने साउथ अफ्रीका से लिया है। नेक्स्ट है फ्रेंच constitution, यहाँ से हमने लिया है रिपब्लिक को, ठीक है। जैसे कि हम जानते हैं हमारा हेड ऑफ द स्टेट जो रिपब्लिक होता है, एंड आइडियाज़ जो होते हैं लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी जो हमारे प्रेम्बल में रखी गई हैं, वो भी हमने कहाँ से लिया है, फ्रेंच के constitution से। सोवियत जो कि आज का रशिया है, वहाँ से हमने क्या क्या लिया है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ को, और जो आइडिया है जस्टिस का, चाहे वो सोशली हो, इकोनॉमिकली हो या पॉलिटिकली हो, तो ये जो जस्टिस का हमने आइडिया प्रियम्बल में रखा है वो हमने रशिया से लिया है। नेक्स्ट है वाइमार constitution जो कि जर्मनी का है, वहाँ से हमने क्या लिया है, suspension of fundamental rights during emergency, यानी इमरजेंसी के दौरान जो फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड कर दिए जाते हैं, तो वो चीज़ें हमने जर्मनी से उठाई हैं। तो डेफिनेटली फाइनली हमारा ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। हर एक चीज़ को अच्छे से डिस्कस कर लिया गया है। फिर भी अगर कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। प्रैक्टिस के कुछ क्वेश्चंस मैंने दिए हुए हैं, आप इसको अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। अ, बाकी हम इसको कवर कर लेंगे, आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा क्या क्या इसमें मेंशन किया गया है। टोटल आप देख सकते हैं इसमें थर्टीन क्वेश्चंस हैं और सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं बेसिकली आपका जो टॉपिक हमने पढ़ा है उससे रिलेटेड है, यानी हर एक चीज़ से आपको यू नो प्रैक्टिस हो जाएगी, मतलब हर एक चीज़ को इस क्वेश्चंस में कवर किया गया है, ठीक है। तो आप अच्छे से पहले video को फिर से रिवाइज़ करना और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इसको रिवाइज़ करके फिर से सॉल्व करने की कोशिश करना, ठीक है, ताकि आपकी कोई भी गलती ना हो एमसीक्यू को सॉल्व करते टाइम। नेक्स्ट आपका जो मेंस का प्रैक्टिस का एक क्वेश्चन है, इसमें बेसिकली पूछा गया है कि जो इंडिया का सेकुलरिज्म है वो कैसे अलग है वेस्टर्न सेकुलरिज्म से, ठीक है। तो ऑलरेडी हमने आज इस पर काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन किया है और आपको क्या लगता है और आपके क्या पॉइंट्स है, उस पॉइंट्स को बेसिकली आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। सो आज की क्लास यहीं पे एंड होती है। आपको कोई भी पीडीएफ चाहिए होगी किसी भी चैप्टर की तो आप यहाँ पे आके टेलीग्राम का जो IQTab ऑफिशियल चैनल है वहाँ पे जाके आप ले लीजिएगा। और video कैसी लगी वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और जितने ज़्यादा हो सके लोगों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स आप ज़रूर कीजिए, ठीक है। आपकी हर एक क्वेरी का आंसर दिया जाएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you for watching.